नारियल हाथ में लो सब लिया हाथ में नारियल अब दौनों हाथ में ऐसे रखो नारियल बोलो ओम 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 रामाय नमहा ओम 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 कहो हे बाला जी हे सन्याज सी बाबा यह हमारी अर्जी सुनो अब जिनके पास नारियल नहीं है बो दोनों हाथों की मुठी बांदो तब तक निजन वो माता जी बच्चा लिये है सूटर वाला सामने बच्चा जो माता जी लिये है जो बच्चा एकदम कप रहा है एकदम सामने इसको बुला लेना मुठी बांदो जिन पर नारियल नहीं है वो मुठीयों को अपने सिर पर रख लीजे दोनों हाथों को और जिन पर नारियल है वो नारियल हाथ में ही लिये रहेंगे काओ हे बागे सुर्धाम ब्रभू हे बाला जी महराज हे सन्यासी बाबा हे कलियोक्के राजा हम पर कृपा करो हम पर दया करो हमारी अर्जी सनो हे बागे सुरबाला जी हे सन्यासी बाबा आज जीवन परियन आपके चरणों से आपके धाम से आपके दर्बार से हम जुड़े रहेंगे हम आते रहेंगे परंतु हमारी अर्जी सनो हमारी अर्जी सनो आपकी जय हो आपकी जय हो आपकी जय हो अब मुठी को नीचे कर लीजे नारियल को एक बार मस्तक्स से लगाईए अब हमारे साथ बोलिए ओम बागे सुराय नमाहा ओम बागे सुराय नमाहा ओम बागे सुराय नमाहा ओम हम हनमते नमाहा ओम ओम हम हनमते ओम शन्यासी देवाय नमाहा ओम सन्यासी देवाय नमाहा ओम सन्यासी नमाहा पुजपात स्री स्री शद्गुरू भगवान और स्री बागे सुर्बाला जी का दिया हुआ ऐसा अचूक और अटूट उपाय है यह सारविजनिक अरजी का जिन भक्तों के परचा नहीं बन पाते मिलना नहीं हो पाता अपने प्रश्ण का उत्तर पाने जो आते हैं अपनी समस्या और पीडा को मिटाने के लिए जो दर्बार में दोड़े चले आते हैं उनकी अगर मुलाकात ना हो पाए तो यह ऐसा अचूक और अटूट उपाए है कि अगर आपने सामुहे करजी लगाई लैसुन प्याज मास मंद्रा बंद कर दिये महिने में एक बार दो महिने में एक बार छे महिने में भी एक बार मंगल बार की या सनी बार की पेशी करना बागे सुर धाम की प्रारंब कर दी और घर पर ओम बागे सुराए ओम बागे सुराए ओम बागे सुराए नमह इस मंत्र का जाप पुरती दिन एक माला या तीन माला करना प्रारंब कर दिया तो जाओ परचा बने या ना बने इतने उपाए से ही घर पर बागे सुर्बाला जी किसे ना पहुंचाएगी जाओ परचा तो उनके लिए है जिने चमतकार देखना है जिने भगबान नाम पर भरोसा नहीं जिने बागे सुर्बाला जी पर भरोसा नहीं परचा तो उनके लिए है जो भक्त भाव के हैं जिने भरोसा है वो इस नियम भर का पालन शुरू कर दो कलियुक के राजाश्री हनमान जी है हम तुमें यह तीन पीडियों की गद्दी जहां सन्यासी बाबा दादा गुरू जी इन तीन पीडियों की गद्दी की सपत खाकर कहते हैं कि खाली हाथ नहीं जाओगे लाखों लोगों की बिगडी बनी है जाओ तुम्हारी भी बिगडी बन जाएगी और घर पर बागे सुर्बाला जी की सेना पहुंच जाएगी जब भी कोई काम करने जाना ओम बागे सुरायनमा मंत्रक बोलकर और कहे दिना ना चलो सन्यासी बाबा बस तुम कभी अस्फ़ल नहीं होगे काम सफल होने पर बागे सुर्धाम पर भंडारा करवाने का नियम है और याद रखना बागे सुर्धाम पर किसी ब्यक्ति विसेश पर कोई महमानी है न चमतकार है बागे सुर्धाम पर बागे सुर्बाला जी का चमतकार है हम तो सिर्फ माध्यम है तुम्हें मांगना ही है तो दो कौड़ी की बस तुम्हें क्या मांग रहे काया माया जौप, पद, नौकरी, परिबार इसको मांगने की बज़ए देने बालो को ही मांग लो कि हे बाला जी आज से तुम हमारे हो गए और हम तुम्हारे हो गए फिर आप कहोगे उससे होगा क्या तुमने बहुत धब के खा लिए बहुत उपाई कर लिए बहुत तोटका कर लिए बहुत दरबारों में भटक चुके बहुत रुपया बरबाद कर चुके अब खबरदार सावधान हो जाओ अब एक काम करो आज से तुम बागे सुर्बाला जी के हो जाओ बागे सुर्बाला जी तुम्हारे हो जाएंगे अब जो अरजी लेकर आए हो मनहिमन बाला जी को प्रणाम करो और अपने प्रश्ण को तीन बार अपनी जिग्यासा अपनी समस्या को तीन बार मन ही मन बोलो ओम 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 काओ हे बाला जी हे सन्यासी बाबा हे कलियुक के राजा यह हमारी अरजी स्विकार करो आपकी जय हो आपकी जय हो आपकी जय हो जो जहां खड़े वहीं बैठ जाओ एक मिनट के लिए तुरंत बैठ जाओ बिना सोर मचाए जो गैलरी में खड़े हैं वो गैलरी में बैठ जाओ सेबादार भी बैठ जाओ कुछ कारण हैं बैठ जाओ जाने बाले भी बैठ जाओ दो मिनट बाट जाना जो गैलरी में खड़े हैं आग्या काउ लंगन मत करो बैठ जाओ आँगे पीछे करके बैठ जाओ अब अपनी ये दाइने हाथ के मुठी लो सीधा उतारा करो सिरसे साथ बार जो खड़े हैं वो मत करो बैठे बाले ही कर पाएं अब बाएं हाथ की मुठी का उल्टा उतारा करो वैंटी किलोक में नारियल को घुमा सकते हो मुठी को खोल दो बाला जी की तरफ नारियल को लिए रहना अब दोनों हाथों को मलो सब ओम बागे सुराय नमहा ओम बागे सुराय नमहा एक बार नेत्रों में लगा लो शरीर में आपको जहाँ पी रहा है वहाँ इस परशकरा लीचे अब बैटे बैटे दोनों हाथों को उठा कर बोलिए बागे सुरदाम की सन्यासी बाबा की दिब दरबार की गव माता की अब फिर बैट जाओ नारियल वाले सुनो ये नारियल कोई खड़ा नहीं होगा आभी एक उपाय करना है नारियल अपने पूजा रूम में रखना है पूजा मंदिर में रखना है जब कभी आप बागे सुरधाम आबें इसनारियल को ले करके आना है वहाँ पर बांधना है आपकी आज सामूही करजी लग गई है अब आप प्रती दिनों बागे सुरायनमा मंतर का जाप करना एक दो महीने में तीन महीने में एक अई स्पेशी करने का नियम सुरू कर देना जाओ जो जो यहाँ ब्राजमान है आप सब के घर पर बागे सुरूबाला जी की सेना को होच जावे और एक बात बोलें आप जितने भी पंडाल में पंडाल के बाहर हैं अब आपकी समस्या आपकी नहीं है आज से अब आपकी समस्या बागे सुरूबाला जी की हो गई है